आज हम पढ़ेंगे चैप्टर परसेंटेज। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट है ये कि इससे जुड़े कम से कम आपको चार पांच चैप्टर मिल जाएंगे। जैसे हम देखें profit and loss, work and time देखें, टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस देखें, इन सभी क्वेश्चंस में आपको क्या दिखेगा, परसेंटेज दिखेगा। यहाँ तक कि जो रेशो एंड प्रोपोर्शन है वो भी परसेंटेज से ही जुड़ा हुआ है। तो हम इसके पहले सबसे पहले बेसिक देखेंगे परसेंटेज होता क्या है, फिर देखेंगे कहाँ कहाँ हम इसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है। जब ये टॉपिक आपका क्लियर हो जाएगा तो आपको बहुत मज़ा आएगा। तो देखो यहाँ पे जैसे लिखा है हमने बेसिक से, तो हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे और जब आपका बेसिक ठीक हो जाएगा तब आप भी इन मैम की तरह एकदम खुश हो जाओगे। तो चलिए फिर देखते हैं परसेंटेज होता क्या है। परसेंटेज तो देखो जैसे परसेंटेज में वर्ड में ही क्या आ रहा है, पर, पर का मतलब क्या होता है, डिवाइड में। तो परसेंटेज क्या होगा, परसेंटेज कहीं पे भी आपको परसेंटेज दिखेगा ना तो आपने सबसे पहले क्या करना है, आपने सबसे पहले उसको डिवाइडेड बाय हंड्रेड कर देना है। मतलब मान लो जैसे फिफ्टी परसेंट, अगर फिफ्टी परसेंट दिया हुआ है आपको, तो अगर आपने ये परसेंटेज का साइन अगर रिमूव करना है तो आप परसेंटेज को किससे रिप्लेस करोगे, आप परसेंटेज को वन डिवाइडेड बाय हंड्रेड से रिप्लेस करोगे। मतलब अब इसमें आप अगर लिखोगे फिफ्टी परसेंट की जगह परसेंट में क्या लिखा आपने, वन बाय हंड्रेड, तो जब वन बाय हंड्रेड करेंगे तो जीरो से जीरो कटी और फाइव टू का टेन क्या बन गया, वन बाय टू। ये क्या है, ये रेशो है। तो जब भी आपको परसेंटेज आएगा ना तो आपने सबसे पहले क्या करना है, डिवाइडेड बाय हंड्रेड। अब आप सोचोगे कि डिवाइडेड बाय हम हंड्रेड क्यों करेंगे, क्योंकि हमने हंड्रेड को बेस लेंगे, जो भी उसकी ओवरऑल वैल्यू आएगी उसको हम बेस लेंगे। बेस का मतलब क्या है वो हम देखेंगे, ठीक है। अब आप सोचो कि परसेंटेज हम क्यों करते हैं, डिवाइडेड बाय हंड्रेड क्यों करते हैं, ये हम इसलिए करते हैं ताकि जब हमें कंपैरिजन करना हो तब हमें पिक्चर क्लियर हो। कंपैरिजन कैसे करना हो, जैसे मान लो अगर मैं आपको बोलूं कि दो स्टूडेंट है, स्टूडेंट वन और स्टूडेंट टू। स्टूडेंट टू के कितने मार्क्स है, स्टूडेंट टू के मार्क्स आए हैं मान लो फाइव हंड्रेड, ठीक है। स्टूडेंट वन के आए हैं फाइव हंड्रेड और स्टूडेंट टू के कितने आए हैं, स्टूडेंट टू के आए हैं मान लो, स्टूडेंट टू के आए हैं सिक्स हंड्रेड मार्क्स, ठीक है। दो बच्चे हैं, एक बच्चे के मार्क्स आते हैं फाइव हंड्रेड और एक बच्चे के मार्क्स आते हैं सिक्स हंड्रेड। अब मैं आपसे पूछूं कि विच स्टूडेंट परफॉर्म्स बेटर, कौन से बच्चे ने ज्यादा अच्छा परफॉर्म किया है, तो आप क्या बोलोगे, क्या ए, बच्चे एक ने किया है या सेकंड वाले बच्चे ने किया है, जिसके पाँच सौ नंबर है या जिसके छह सौ नंबर है। तो अगर मैं आपसे ये पूछूं ना तो ये इंफॉर्मेशन इनकम्प्लीट होगी। आप ऐसे नहीं बोल सकते कि सेकंड स्टूडेंट ने अच्छा परफॉर्म किया है क्योंकि इसके मार्क्स कितने हैं, सिक्स हंड्रेड मार्क्स है, तो इसने सौ नंबर ज्यादा किया है, ऐसा नहीं है। हम ये देखेंगे कि वो मार्क्स कितने में से है, पर मतलब आउट ऑफ कितने हैं। अब जैसे मान लो जिस बच्चा, जो बच्चा ए है, ये बच्चा ए है, ये बच्चा बी है, ठीक है, ए बच्चे के आए हैं 500 मार्क्स, लेकिन इसके 500 मार्क्स कितने में से आए हैं, इसके 500 मार्क्स आए हैं, मान लो इसके 500 मार्क्स आए हैं 800 में से, या मान लो 1000 में से मार्क्स आए हैं। तो जब हम देखेंगे 1000 मार्क्स, टोटल मार्क्स कितने हैं, 1000 है, और पर, आ, इसने ऑब्टेन कितने किया 500, तो 500 डिवाइडेड बाय क्या 100 इंटू 1000। अब ये देखो ये 100 क्या है, यही तो परसेंटेज है, यही तो परसेंटेज है, डिवाइडेड बाय 100 इंटू 1000। अब दो जीरो से दो जीरो कट गई, दो जीरो से दो जीरो कट गई, कितना आएगा बताओ, कितना आएगा? इसने किए 50%, इसके आए 50%, ठीक है। 500 डिवाइडेड बाय 1000 इंटू 100, यहाँ पे इंटू 100 करेंगे तो कितना, दो जीरो दो जीरो एक जीरो एक जीरो, फिफ्टी परसेंट हुआ ये, ये हुआ 50%। और अब इस 600 जिस बच्चे के मार्क्स है, इसके मान लो टोटल मार्क्स कितने हैं 1200, अब मार्क्स ऑब्टेन्ड है 600, कितने में से आउट ऑफ, आउट ऑफ आएगा ये जो आपने, जो आपका बेस है वो आएगा आपका कितना 1200, और परसेंटेज में क्या किया फिर इंटू 100 कर दिया, यहाँ पे इंटू 100 कर दिया, तो कितना हुआ ये दो जीरो से दो जीरो कट के, दो जीरो से दो जीरो, सिक्स टू का ट्वेल्व, और ये क्या आया 50, तो इसके भी 50% हुए, तो ये दोनों ने बराबर परफॉर्म किया है। आपको समझ में आई दोनों के 50% क्यों है? क्योंकि 500 वाले के आए 1000 में से, 600 वाले के आए 1200 में से, इसके 12 सब्जेक्ट थे, 100 नंबर का एक सब्जेक्ट था, टोटल सब्जेक्ट थे 1200, टोटल सब्जेक्ट थे 12, तो 1200 हो गया। ये कितने थे सब्जेक्ट, ये थे 10 सब्जेक्ट, एक सब्जेक्ट 100 नंबर का, तो 10 सब्जेक्ट 1000 नंबर के, तो हमने क्या किया 500 डिवाइडेड बाय 1000 करके इंटू 100 कर दिया हमने। इंटू 100 किससे करते हैं हम, फ्रैक्शन को इंटू 100 करते हैं। अब देखो, अब हमें क्या करना पड़ेगा ना, हमें कुछ वैल्यूज याद रखनी पड़ेगी। हमें फ्रैक्शन और परसेंटेज साथ साथ में चलता है। क्यों चलता है? जैसे मैंने बताया आपको, परसेंटेज करते हैं जब हम डिवाइडेड बाय 100 कर देते हैं। जैसे मान लो 50% कितना होगा, सबसे पहले देखो 100%, अब परसेंटेज को हम डिवाइडेड बाय 100 लिखते हैं, तो यहाँ पे ये इसकी फ्रैक्शन वैल्यू क्या हो जाएगी, 1 हो जाएगी, ठीक है। अब 1 क्या हुई, ये होगी क्या कहते हैं आ, मतलब 100%। 50% को क्या बोलेंगे हम, 50%, 50% मतलब डिवाइडेड बाय 100 कर दिया, तो ये कितना आया, जीरो से जीरो कट गई, डिवाइडेड बाय 1/2, ये 1/2 हो गया, ये 1/2 हो गया। अब 1/3 क्या होगा, वन बाई थ्री क्या हो गया, thirty three one by three percent. ये देखो अभी फ्रैक्शन को क्या किया हमने, परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे। जब फ्रैक्शन को कन्वर्ट करते हैं तो इंटू हंड्रेड कर देते हैं, मतलब ये क्या है, ये फ्रैक्शन वैल्यू है। देखो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फ्रैक्शन वैल्यू, ये फ्रैक्शन वैल्यू है, ये परसेंटेज वैल्यू है, ये परसेंटेज वैल्यू है। अब देखो फ्रैक्शन वैल्यू वन को क्या बोलेंगे, हंड्रेड परसेंट। सिंपल यहाँ पे इंटू हंड्रेड कर दिया। जब फ्रैक्शन को आपने क्या करना है, परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो इंटू हंड्रेड, और जब आपको परसेंटेज को रेशो से करना है तो डिवाइड बाय हंड्रेड। अब देखो टू, टू फ्रैक्शन क्या होगी, टू फ्रैक्शन क्या हो जाएगी यहाँ पे, जैसे वन बाई मैं टू लिखूं तो वन बाई टू मतलब इंटू हंड्रेड करूंगा तो ये आएगा फिफ्टी परसेंट। ऐसे ही मैं वन बाई थ्री लिखूं, अगर वन बाई थ्री लिखूं तो वन बाई थ्री आ जाएगा thirty three point three three percent, thirty three point three three percent. या फिर इसको ऐसे भी बोल सकते हैं thirty three one by three. One by four को क्या बोलेंगे हम, वन बाई फोर हो गया ट्वेंटी फाइव परसेंट। क्यों, अगेन वन बाई फोर मतलब वन बाई फोर। अब ये क्या है, रेशो है, रेशो को परसेंटेज में करना है तो मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर देंगे, तो हंड्रेड डिवाइडेड बाय चार कितना हो गया, पच्चीस। तो यहाँ पे मैंने पच्चीस परसेंट लिख दिया। तो आपको ये ये वैल्यू याद रखनी पड़ेगी, वन से लेके एटलीस्ट बारह तक रख लो। जैसे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ one by five, one by five हो जाएगा बीस परसेंट, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ one by six, one by six क्या हो जाएगा, sixteen two by three percent. और जब आपको ये फ्रैक्शन को पॉइंट में लिखोगे डेसिमल में तो क्या आ जाएगा आपका sixteen two by three, sixteen point six six percent. ये आपको दिमाग में होनी चाहिए, क्यों, क्योंकि इसके बाद हम कुछ ट्रिक्स देखेंगे, वो ट्रिक्स इससे ही आएगी आपको रेशो से। वन बाई सिक्स देखा, वन बाई सेवन देखो कितना होगा, वन बाई सेवन हो जाएगा fourteen two by eight percent, fourteen two by eight percent. One by eight कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, मतलब twelve one by two percent. ऐसे ही वन बाई नाइन कितना हो जाएगा, वन बाई नाइन हो जाएगा nine point zero nine percent, या फिर इसको क्या बोल सकते हैं, nine one by nine, one by nine percent भी बोल सकते हैं आप इसको, ठीक है, बोल सकते हो कि नहीं बोल सकते, नाइन पॉइंट वन इलेवन होगा ये, नाइन पॉइंट वन वन परसेंट। ऐसे ही वन बाई टेन को क्या लिख सकते हो, ये रेशो है सारी, रेशो को जब परसेंटेज में किया तो इंटू हंड्रेड कर दिया तो ये दस परसेंट आ जाएगा। ऐसे ही वन बाई इलेवन कितना हो जाएगा, वन बाई इलेवन, ये सब रेशो है, वन बाई इलेवन हो जाएगा कितना, नाइन पॉइंट जीरो नाइन परसेंट, यानी इसको क्या बोल सकते हो आप, नाइन वन बाई इलेवन परसेंट। और एक वन बाई ट्वेल्व का भी देख लो, one by twelve, one by twelve कितना हो जाएगा, ट्वेल्व वन बाई थ्री परसेंट, या फिर इसको ट्वेल्व पॉइंट थ्री थ्री परसेंट।
ये आपको इतनी फ्रैक्शन वैल्यू आपको याद रखनी पड़ेगी। बारह तक तो बेयर मिनिमम है, आपको याद रखनी पड़ेगी। मतलब अगर मैं आपको से पूछूं कि वन बाई टू क्या है तो आपको तुरंत बोलना पड़ेगा fifty percent, one by three क्या है thirty three point one three percent, one by four क्या है पच्चीस परसेंट, ठीक है। अगर आपको वही परसेंटेज बोल दिया जाए तो आपको उसकी रेशो पता होनी चाहिए। जैसे मैं बोल दूं बीस परसेंट, तो बीस परसेंट से आपको मतलब तुरंत दिमाग में आना चाहिए वन बाई फाइव, तो ये चीज होनी चाहिए। अगर मैं बोलूं sixteen point six six percent तो आपको बोलना चाहिए one by six. Ratio to percentage या परसेंटेज टू रेशो, ये कन्वर्जन आपके दिमाग में होनी चाहिए। अगर फ्रैक्शन को कर रहे हो परसेंटेज में तो इंटू हंड्रेड, और परसेंटेज को आप मिटा रहे हो उसको फ्रैक्शन में कर रहे हो तो डिवाइडेड बाय हंड्रेड। ये हमें चीज पता लगी। अब हम देखते हैं इसके क्वेश्चंस कैसे आएंगे। जैसे मान लो एक क्वेश्चंस किस टाइप के आएंगे, तो एक तो सिंपल ऐसे प्रॉफिट एंड लॉस में क्वेश्चन आ जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस में क्वेश्चन आ जाएगा इसका सीधा सीधा। इसका क्वेश्चन कैसे आएगा, जैसे देखो मैं यहां पे लिखता हूं, जैसे मैं बोल दूं कि a person has a person has ten pens, ठीक है, और अगर उसको he has he got a profit of a profit of twenty percent, twenty percent on pens, या फिर यहां पे मान लो यहां पे पर्सन के पास मैंने लिख दिया पर्सन हैज टेन रुपीज, ठीक है, he got a profit of twenty percent. तो अब मैं पूछूंगा कि एक पर्सन के पास अगर दस रुपए है और उसको बीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ, then what is the final, what is the final amount he got, उसको फाइनल कितने रुपए का प्रॉफिट होगा। ये देखो ये क्वेश्चन है कि एक पर्सन के पास दस रुपए है और उसको बीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ, तो उसके पास कितने रुपए अब हो गए। अब देखो अगर आप इसको सिंपल मतलब वही बेसिक मेथड से अगर करो तो आप देखोगे कि क्या एक पर्सन के पास दस रुपए है और उसको कितने बीस परसेंट का प्रॉफिट हो गया, तो आप यहाँ पे लिखोगे कि बीस दस रुपए तो है ही है, ठीक है, देखो दस रुपए तो है ही है, प्लस दस रुपए का बीस परसेंट मिला, मतलब दस रुपए का बीस परसेंट, परसेंटेज में मैंने क्या बोला डिवाइड बाय हंड्रेड, बीस परसेंट को क्या लिख दिया ट्वेंटी बाई हंड्रेड। अब वही यहाँ पे क्या कट जाएगा, दो जीरो से दो जीरो, दो जीरो से दो जीरो कट गई आपके पास, और आपके पास फाइनल कितना आ गया, यहाँ पे आएगा ten plus two is equal to twelve, ये आएगा फाइनल आंसर ट्वेल्व रुपीज, ठीक है। तो ये मेथड कौन सा था, ये एक बेसिक मेथड था, लेकिन एग्जाम में हमारे पास टाइम बहुत कम होता है, ठीक है। If you give any examination then you will notice uh, one thing, like you have minimum at least uh, Twenty to thirty seconds to attempt the question. तो 20 से 30 सेकंड में आप कैसे अटेम्प्ट करोगे इस मेथड से? तो ऐसा नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि इसमें टाइम लगेगा। अब कौन सा मेथड लगेगा? तो जो मैंने आपको अभी परसेंटेज टू फ्रैक्शन वो कराई थी ना कन्वर्जन, उससे ये ट्रिक बनेगा। अब देखो ट्रिक कैसे बनेगा जल्दी से। जैसे मैंने यहाँ पे देखा, क्या देखा मैंने यहाँ पे कि टेन रुपीज थे, टेन रुपीज थे और प्रॉफिट कितने का हुआ बीस परसेंट। तो मुझे ये वैल्यू याद होनी चाहिए बीस परसेंट क्या होता है, बीस percent is equal to one by five, one by five, ठीक है। अब मैंने ये देखा कि वन बाय फाइव मतलब ये बेस है, तो बेस ये है, तो मुझे प्रॉफिट कितने का हुआ, मुझे प्रॉफिट हुआ एक का। वो एक किस पे होगा, पांच पे होगा, जो बेस है डिवाइडेड बाय, मतलब पांच से एक बढ़ा दूंगा मैं, पांच से एक बढ़ाऊंगा तो क्या आएगा सिक्स बाय फाइव इंटू क्या लिख दूंगा टेन। अब फाइव टू का क्या हो गया टेन, सिक्स टू का ट्वेल्व। देखो कितनी जल्दी हुआ ये, कितनी जल्दी हुआ है ये, ये किससे हुआ है, ये परसेंटेज से हुआ है। क्यों? क्योंकि मुझे पता है बीस परसेंट होता है वन बाय फाइव और पांच में मुझे एक का फायदा हुआ है, तो छह बाय पांच ये मेरी क्या आ गई फ्रैक्शन आ गई, छह बाय पांच किसका दस का। ये देखो ये क्या हो गया बारह, और इधर भी हमारा क्या आंसर आया ट्वेल्व आया। अब आप सोचोगे कि ये, ये ट्रिक कैसे आई, ये ट्रिक भी इससे ही आई है। क्यों? अगर आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपने देखो, यहाँ पे पहले आपने बेसिक से जो किया था, देखो यहाँ पे आपने बेसिक से किया था ना, यहाँ पे आपने लिखा था टेन प्लस टेन का क्या लिख दिया था आपने बीस परसेंट, तो बीस परसेंट कितना हुआ जीरो से जीरो, बीस परसेंट भी तो वन बाय फाइव ही हुआ, वन बाय फाइव ही हुआ इसका, नहीं वन बाय फाइव हुआ। और यहाँ पे हमने इसको ऐसे भी कर सकते हैं, यहाँ पे अब देखो टेन को कॉमन ले लो, टेन को मैंने अगर कॉमन ले लिया तो ये क्या आया टेन वन प्लस क्या one by five, one by five. अब इसको क्या एलसीएम ले लो, एलसीएम लेके क्या आएगा, एलसीएम आपने लिया, यहाँ पे आ गया five plus one by five plus one by five, यहाँ पे क्या लिख दिया टेन इंटू सिक्स बाय फाइव। देखो कितने आप मेथड पे गए आपने, ये जो अब आपको पता चला ये सिक्स बाय फाइव कैसे आया, ये सिक्स बाय फाइव यहाँ पे आया, तो जो आपने यहाँ पे बेसिक लिखा था वो भी तो ट्रिकी है, बस हमने उसके चार मेथड काट दिए। आपने यहाँ पे लिखा टेन प्लस टेन का ट्वेंटी परसेंट, तो उसको हमने देखा कि वैल्यू क्या आएगी, यही आएगी सिक्स बाय फाइव, जैसे यहाँ पे किया। लेकिन अगर मुझे परसेंटेज पता है तो मुझको ये सारे मेथड लिखने की जरूरत ही नहीं होगी, मैं सीधा देखूंगा बीस परसेंट हो गया क्या one by five, one by five मतलब पांच का एक, मतलब छह बाय पांच किसका दस का आ जाएगा बारह। ये हमें फायदा होगा किसका, परसेंटेज टू रेशो का। और कोई क्वेश्चन देखते हैं, मैं कह रहा हूं अ पर्सन के पास कितने रुपए है, 500 रुपीज है, ठीक है, उसके को कितने प्रॉफिट मिला है, ही गॉट अ प्रॉफिट ऑफ, यहां पे मैं सिंपल लिखता हूं 500 क्या है, प्रिंसिपल है, अमाउंट है, प्रिंसिपल है, और उसको कितने रुपए का फायदा हुआ इस पे, मान लो उसको हो गया फायदा पच्चीस परसेंट का हो गया, profit is equal to twenty five percent. अब मुझे बताओ कि उसको कितना कितने रुपए टोटल अमाउंट मिलेगा, मतलब प्रिंसिपल के अलावा जो प्रॉफिट दोनों का वो होगा, एडिशन होगा, अमाउंट जिसे कहते हैं, प्रॉफिट प्लस प्रिंसिपल, वो कितना होगा। तो अब देखो, अब मैं इसको सीधा सीधा पहले एक बेसिक से करूंगा, सबसे पहले मैं यहाँ पे बेसिक से करूंगा, मेथड वन है बेसिक, ठीक है, और दूसरा मेथड क्या है, ट्रिक। अब मैंने अगर बेसिक से गया, मैंने लिखूंगा यहाँ पे 500, 500 तो मिलेगा ही मिलेंगे, प्लस 500 का क्या मिलेगा, 25%। मैंने लिख दिया 500 का 25%, 25% मतलब 25/100। फिर इसको मैं लिख दिया 500 प्लस 500 इंटू 25% को यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, 1/4 हो गया ना ये, तो मैं इसको यहाँ लिख दूंगा 1/4। फिर मैंने क्या लिखा, 500 कॉमन लिया, 500 कॉमन लिया तो क्या आया मेरे पास, 1 प्लस 1/4। फिर मैंने इसको एलसीएम लेके क्या लिखा, 500 1 प्लस 1/4 को क्या लिख सकता हूं मैं, 4 प्लस 1/4, ठीक है। फिर यहां पे मैं क्या लिख दूंगा, इसको मैं लिख दिया यहाँ पे 500 इंटू 5/4। देखो यहाँ पे क्या आया, 5/4 आया। अब बस वही मैं कटिंग करूंगा, क्या 4 को यहां से 500 से काटा, 4 1 का 4, 1 0 4 2 का 8, 2 5, 25 5 का कितना है, इसको यहाँ पे सॉल्व कर दूंगा, 25 5 का 125, 125 और 5 1 का 5 कितना, 6, 625, 625 मेरे पास आंसर आया है इसका। तो देखो इसमें कितने सारे मेथड थे, बहुत सारे मेथड आए ना यहाँ पे, लेकिन I have to avoid these steps. Then what shall I do, I have to do implement the trick. अब ट्रिक क्या है, 500 है, ठीक है। अब मुझे देखो पता होना चाहिए 25% की वैल्यू क्या होती है। 25% की वैल्यू होती है 25% is equal to 1/4, यानी 4 पे कितने का फायदा हो गया, ऊपर वाले का, ऊपर वाले का कितना आ गया, 5/4 आ गया। 4 को एक का फायदा हुआ तो यहाँ पे 4 पे एक ऐड कर दो, 5, 5 डिवाइडेड बाय 4 कर दो। अगर मान लो ऊपर 2/5 होता तो आप 6/4 कर देते, यहाँ पे 5/4 कर दिया आपने। अब बस वही आया आपके पास क्या, 4, इसको मल्टीप्लाई करो, 4 1 का 4, 4 2 का 4, 5 का 20, 25 5 का 125, 125 और यहाँ पे 5 1 का 5 6, 625। कोई ट्रिक्स लिखे, ये आपको मेथड लिखने की जरूरत ही नहीं हुई पड़ी, ठीक है, ये बात क्लियर है। अब अगला एक टाइप और देख लेते हैं।
ये भी हम बेसिक हमने देखा पहले बेसिक कि परसेंटेज का मतलब क्या है, पर मतलब डिवाइडेड बाय वैल्यू, कोई हम वैल्यू देखते हैं, ठीक है। फिर हमने देखा कि क्या फ्रैक्शन से परसेंटेज में कन्वर्शन देखी, फिर हमें पता चला इसको अगर हमें कन्वर्जन अच्छे से पता होगी तो हम इसको ट्रिक कैसे कर सकते हैं। अब एक और तरह का टाइप देखते हैं, जैसे मान लो यहाँ पे है मेरे पास कि स्टार्टिंग में इनिशियल अमाउंट मेरे पास है कितना, इनिशियल अमाउंट है मेरे पास फाइव हंड्रेड रुपीज, इनिशियल अमाउंट है मेरे पास फाइव हंड्रेड रुपीज और फाइनल अमाउंट है मेरे पास, फाइनल अमाउंट मिल गया मेरे पास फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। अब देखो इसमें आपको अमाउंट दिया है, रुपीज में दिया है, आपको परसेंटेज नहीं दिए, आपको परसेंटेज रुपीज नहीं दिया। अब आपको बताना है कि मुझे इसमें कितने का लॉस प्रॉफिट हुआ है। तो मैंने इसमें मुझे पता नहीं है परसेंटेज क्या है, परसेंटेज मैं इससे निकालूंगा। मैं कैसे निकालूंगा, मैं देखूंगा कि डिफरेंस कितने का है। यहाँ पे लिख दूंगा डिफरेंस, ऊपर मैं लिखूंगा डिफरेंस, ठीक है। फिर मैंने देखना है कि बेसिक किस पर है, मतलब मुझको देखो इसमें पच्चीस रुपए का फायदा हुआ है, किस पर हुआ है, मुझे इनिशियल वाले पर हुआ है ना, तो मैं नीचे क्या लिखूंगा, इनिशियल जिस पर हुआ है, ठीक है। वही जैसे हम देखते हैं ना उसमें ऑब्जेक्ट में, ऑब्जेक्ट क्या होता है जिसमें काम होता है, तो इसमें क्या है, नीचे वाली वैल्यू लिखी इनिशियल अमाउंट, यहाँ पे इनिशियल लिख दी और इंटू हंड्रेड कर देंगे, समझे। जैसे यहाँ पे मुझे कितने का फायदा हुआ, डिफरेंस कितने का इन दोनों के बीच, ट्वेंटी फाइव का है। कितने पर मुझको पच्चीस रुपए का मुझे फायदा हुआ, किसके ऊपर हुआ, पांच सौ के ऊपर हुआ, तो यहाँ पे मैंने नीचे क्या लिख दिया फाइव हंड्रेड, और इंटू में मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा किससे, हंड्रेड से कर दूंगा मैं। पच्चीस परसेंट का मुझे फायदा हो गया, नहीं पच्चीस परसेंट अभी ये तो मुझे हुआ है कि पच्चीस रुपए का फायदा हुआ है, लेकिन परसेंट कैसे निकालूंगा, इंटू हंड्रेड होगी, तो यहाँ पे जीरो से जीरो कट के और पच्चीस डिवाइडेड बाय पांच मतलब फाइव फाइव का, तो मुझको कितने का हुआ, फाइव परसेंट का प्रॉफिट हुआ है मेरे पास, फाइव परसेंट का प्रॉफिट हुआ मेरे पास, समझे। मतलब हमने ये देखना है कि कितने रुपीस का पहले प्रॉफिट देखना है। तो देखो इनिशियल था फाइव हंड्रेड और बाद में कितना हो गया फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, तो मेरे पास कितने अमाउंट का हुआ ट्वेंटी फाइव, किसके ऊपर हुआ फाइव हंड्रेड के ऊपर हुआ, तो twenty five divided by five hundred into hundred पांच परसेंट, ठीक है। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसे मान लो मेरे पास स्टार्टिंग में थे, मान लो मेरे पास स्टार्टिंग में थे वन थाउजेंड रुपीज इनिशियल, और मेरे पास फाइनल कितने हो गए, मेरे पास फाइनल हो गए मान लो फिफ्टीन हंड्रेड हो गए। नहीं मुझको फाइनल फिफ्टीन हंड्रेड नहीं, मुझे इस बार लॉस हो गया, मुझे लॉस हो गया कितने का, मान लो आप मुझे फाइव हंड्रेड रुपीज का लॉस हो गया। ये देखो हजार रुपए स्टार्टिंग में थे, बाद में कितने हो गए, पांच सौ रुपए हो गए। अब डिफरेंस देखना है मैंने, अगर प्रॉफिट में क्या होगा, ज्यादा हो जाएगी, लॉस में कम हो जाएगा। तो यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है हजार से पांच सौ हो गए, it means we get loss. Loss कितने का हुआ है, लॉस हुआ है मेरे पास फाइव हंड्रेड का। किसके ऊपर हुआ है, हजार के ऊपर हुआ है, है ना, हजार के ऊपर हुआ है, इंटू हंड्रेड कर दो तो दो जीरो से दो जीरो इधर कट गई, एक जीरो से एक जीरो इधर कट गई, कितना फाइव फिफ्टी परसेंट। मुझे फिफ्टी परसेंट का क्या हो गया है, मुझे फिफ्टी परसेंट का इस पे लॉस हो गया है यहाँ पे, ठीक है, मुझे फिफ्टी परसेंट का लॉस हो गया। ऐसे एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, वही हम इस बार ट्रिक से देखेंगे, ठीक है। मान लो I have I have six hundred rupees, I have six hundred rupees, I I sold them, I got, I sold them at कितना, fifty percent, fifty percent profit. What is the final, what, what was the final amount I got after selling them, after selling them, ठीक है। अब देखो यहाँ पे साफ साफ क्या दिया हुआ है मेरे पास, सिक्स हंड्रेड रुपीज थे मेरे पास स्टार्टिंग में, सिक्स हंड्रेड क्या है मेरा कॉस्ट प्राइस, सेलिंग प्राइस क्या होता है जो आ, हमने बेचे। तो मैंने क्या बोला, final amount I got after selling them वो कितना होगा, प्रॉफिट हुआ है मुझे कितने का प्रॉफिट, यहाँ पे लिख दिया मैंने फिफ्टी परसेंट का मुझे प्रॉफिट हुआ है। अब मुझको बताना है कि फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट हुआ है तो मेरे पास क्या है, सेलिंग प्राइस कितना है। अब इस पे थोड़ा सा आप कंफ्यूज हो सकते हो। अभी देखो प्रॉफिट हमेशा किस पे होता है, कॉस्ट प्राइस पे होता है। तो ये देखो मेरे पास कॉस्ट प्राइस है सिक्स हंड्रेड रुपीज, प्रॉफिट क्या है फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट क्या होता है वन बाई टू। अब क्या आपने फ्रैक्शन करो, वन बाई टू को अगर एक का प्रॉफिट हो गया तो क्या हो गया, थ्री बाई टू हो गया ना, थ्री बाई टू हो गया। अब टू से क्या कर दिया, two three zero zero three three का नाइन हंड्रेड, नाइन हंड्रेड रुपीज का क्या हुआ है, प्रॉफिट हुआ है। नाइन हंड्रेड रुपीज का ये प्रॉफिट है। इसको ये मत समझ लेना क्या इसको सेलिंग प्राइस मत समझ लेना आप, ठीक है। प्रॉफिट ये होता है ना one by two, fifty percent क्या हो गया one by two, one by two, two के ऊपर एक का हो गया, इसलिए थ्री बाई टू हमने इसलिए लिख दिया यहाँ पे। थ्री बाई टू क्यों लिख दिया, क्योंकि एक का दो पर हुआ है, तो ये थ्री बाई टू का मुझे क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया यहाँ पे। तो क्या हो गया नाइन हंड्रेड रुपीज। यहां तक क्लियर है? हम्म बताओ। तो नाइन हंड्रेड रुपीज का क्या हुआ, मुझे प्रॉफिट हुआ है कि ये, अब मुझे बताओ ये प्रॉफिट होगा कि ये सेलिंग प्राइस होगी? मैंने थ्री बाई टू लिखा है, ये क्या हुई मेरे पास? या फिर ये बताओ क्या नाइन हंड्रेड रुपीज ये मुझे अब, अच्छा मैं आपको बताता हूं, ये मुझे आप बताओ कि जो हमारे पास नाइन हंड्रेड है ना, सिक्स हंड्रेड क्या था, कॉस्ट प्राइस था, सिक्स हंड्रेड कॉस्ट प्राइस था। अब मेरे पास सिक्स हंड्रेड तो आया ही आया, प्लस सिक्स हंड्रेड पे कितने का प्रॉफिट हो गया, मैं लेंथी वाले से कर रहा हूँ जो बेसिक है, फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट मतलब one by two fifty percent ये हो गया, तो यहाँ पे सिक्स हंड्रेड कॉमन आ गया, सिक्स हंड्रेड कॉमन आ गया, प्लस क्या लिख दिया आपने सिक्स हंड्रेड वन प्लस क्या लिखा यहाँ पे फिफ्टी परसेंट मतलब one by two three hundred, three hundred divided by two, यहाँ तक क्लियर है? सिक्सटी परसेंट का फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट, फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट, एक मिनट यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सिक्स हंड्रेड, ये हमारे पास था सिक्स हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड का मुझे प्रॉफिट, अब मुझे बताना है कि मुझे पचास परसेंट प्रॉफिट हो गया, तो मुझे पचास परसेंट प्रॉफिट हो गया, कितने मेरे पास वैल्यू आ गई सिक्स हंड्रेड, यहाँ पे जो लिखा है सिक्स हंड्रेड थ्री बाई टू, तो थ्री बाई टू किया three hundred, three into three नौ सौ, हाँ ठीक है, ये आएगा हमारे पास सही नाइन हंड्रेड। हमने वही बेसिक से, हमने ट्रिक से कर दिया ना, one by two, one by two को हमने ऐसे लिख दिया three by two, three by two का क्या है थ्री बाई टू सिक्स हंड्रेड का ही तो हुआ, सिक्स हंड्रेड का ही तो हमारे पास हुआ, तो ये हमारे पास होगी। अब ये जो है ये हमारे पास सिंपल इंटरेस्ट है, ये ऐसा ही है। हमने इसमें क्वेश्चन में क्या बोला था, यहाँ पे हमने क्वेश्चन लिखा है ना, इनिशियल अमाउंट, नहीं नहीं इधर नहीं, यहाँ था what was the final amount I got after selling. अब देखो ये तो फाइनल अमाउंट है, ये फाइनल अमाउंट है, ये ऐसा ही है, लेकिन अगर मान लो क्वेश्चन में हमें पूछ ले प्रॉफिट, तो प्रॉफिट के लिए हमें पता है क्या करना पड़ेगा, ये कॉस्ट प्राइस है, ये क्या है सिंपल सेलिंग प्राइस है। कॉस्ट प्राइस हमारे पास था सिक्स हंड्रेड, सेलिंग प्राइस निकाला है ये हमने, सेलिंग प्राइस कितना निकाला हमने, 900 निकाला। अब selling price minus cost price ही तो प्रॉफिट होगा, profit is equal to selling price minus cost price. तो अब मैं निकाल लूंगा सेलिंग प्राइस 900 और कॉस्ट प्राइस मान लो कितना, ये कितना निकाला 600, तो ये आएगा 300, माइनस करेंगे ना प्रॉफिट, ये होगा 300 रुपीज, 300 रुपीज का प्रॉफिट होगा। अगर प्रॉफिट पूछेगा तो 300 रुपीज, लेकिन अगर सिर्फ सेलिंग प्राइस पूछे तो क्या लिख देंगे हम, तो लिखेंगे 900। ये थ्री बाई टू जो है ना, ये 2, ये क्या है, ये निकलेगा ये सेलिंग प्राइस निकलेगा, सेलिंग प्राइस निकलेगा, ये, ये सेलिंग प्राइस निकलेगा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, 900। लेकिन अगर मान लो प्रॉफिट पूछे तो selling price minus cost price, तो 300 रुपीज। ठीक है, तो हमने आज ये, ये चीजें देखी कि कैसे हम परसेंटेज का यूज कर सकते हैं, कैसे हम परसेंटेज को रेशो में कन्वर्ट कर सकते हैं, और फिर रेशो से अगर हमारे पास हो जाएगा तो हमारे कितने स्टेप्स बच जाएंगे। अब आगे हम जितने चैप्टर पढ़ेंगे, जैसे रेशो एंड प्रोपोर्शन देखेंगे, हम वर्क, वर्क एंड टाइम देखेंगे, हम टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस देखेंगे, ठीक है, पाइप एंड सिस्टम्स देखेंगे, इन सब में परसेंटेज का बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। ठीक है, आज की क्लास में हमने सिर्फ बेसिक देखा है, अब नेक्स्ट क्लास में हम परसेंटेज के क्वेश्चंस करेंगे अच्छे से डिटेल में, पीडीएफ लेकर आऊंगा मैं, उसमें बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन, मतलब बिगिनर से लेके एडवांस लेवल तक हम जाएंगे और एकदम अच्छे से देखेंगे। अभी बस सिंपल सा हमने एक आइडिया लिया कि परसेंटेज का मतलब है क्या। So that's it for today guys, see you in the next class, bye bye.